नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत anvira education के youtube channel पर। अगर आप भी साथियों dsssb और nvs का आपने जो है फॉर्म भर रखा है computer teacher का या IT regarding, अगर आपके आगामी किसी भी मध्य प्रदेश की जो IT trainer की अगर आपने फॉर्म भर रखी है तो उनमें से अगर आप IT की कोई भी आपके जो है वैकेंसी का फॉर्म भर रखा है तो उसके लिए मैंने कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर का जो है ये वीडियो बनाया है जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है। तो इस वीडियो को आप जरूर लास्ट तक देखिएगा और इसको आप आगे दोस्तों तक भी जरूर शेयर कीजिएगा। और प्रत्येक क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए आपके पास जो है 10 सेकंड का समय रहेगा, तो इसको ध्यान में रखते हुए आंसर देते रहेंगे आप। तो पहला प्रश्न आपके सामने है स्क्रीन के ऊपर, SIMD represent an organization that, ठीक है, SIMD जो है एक प्रकार का संगठन होता है या ऑर्गेनाइजेशन होता है जो किसे रिप्रेजेंट करता है। निम्न में से चार ऑप्शन आपके सामने है। Refer to a computer system capable of processing, processing several program at same time, ठीक है, एक ही टाइम पर जो है कुछ प्रोग्राम को जो है प्रोसेस करने के लिए जो है ये उसको योग्य बनाता है। Represent organization of single computer containing a control unit, जिसमें कंट्रोल यूनिट हो, प्रोसेसर यूनिट हो और मेमोरी यूनिट हो, उसको इन तीनों को जो है एक सिंगल कंप्यूटर के रूप में दिखाने वाली जो है ये एक युक्ति है। या फिर include many processing unit under the supervision of common control unit, और उपरोक्त है इनमें से लास्ट आपका है, इनमें से कोई नहीं। तो आपके पास 10 सेकंड का समय रहेगा, फटाफट अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। SIMD का जो है प्रयोग इनमें से किसके लिए या किसको रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। तो देखिए प्रश्न संख्या एक का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या एक के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके सी। ये जो है एक सामान्य देख, जो भी नियंत्रण इकाई होती है, कॉमन जो भी आपकी कंट्रोल यूनिट होती है उसकी देखरेख में जो भी इकाइयां होती हैं, ठीक है, तो उसको ये इंक्लूड करके रखती है, जिस पर ये जब चाहे नियंत्रण रख सके, उसकी देख रेख कर सके। तो SIMD जो है वो इसको रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अभी तक जिन्होंने इस वीडियो को लाइक नहीं किया भाई, सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सभी सभी इस वीडियो को लाइक कर दे भाई। चलिए अब अगर आपको एग्जाम में पूछ ले कि SIMD का फुल फॉर्म क्या होता है, तो SIMD का फुल फॉर्म होता है सिंगल इंस्ट्रक्शन मल्टीपल डेटा, ठीक है। सिंगल इंस्ट्रक्शन मल्टीपल डेटा जो है वो SIMD का फुल फॉर्म होता है। ये computer architecture का एक हिस्सा होता है। अगला प्रश्न है आपके लिए, floating point representation is used to store. Floating point representation जो होता है वो उसका प्रयोग किसको स्टोर करने के लिए किया जाता है? Boolean value, whole numbers, real integers या फिर इंटीजर्स। आपके पास जो है 10 सेकंड का समय है, फटाफट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। और आईटीआई कॉलेजों के अंतर्गत जो है कंप्यूटर अनुदेशकों की भर्ती के ऊपर अपडेट को लेकर मैंने वीडियो अपलोड कर दिया, चैनल पर नहीं देखा तो जरूर देख लीजिएगा आप सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो के ऊपर बात कर लेते हैं। फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन जो होता है इसका प्रयोग जो रियल इंटीजर्स वैल्यू होती है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है या स्टोर करने के लिए किया जाता है। तीसरा प्रश्न है असेंबली लैंग्वेज इसमें से क्या है? Use alphabetic code in place of binary number used in machine language, ठीक है, अल्फाबेटिक कोड होते हैं, ठीक है, बाइनरी नंबर के स्थान पर जिसका प्रयोग मशीन लैंग्वेज में करते हैं। दूसरा is the easiest easiest language to write program, ये एक सरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है प्रोग्राम लिखने की। Not need not to be translate into machine language, इसको मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है ट्रांसलेट करने की, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या तीन का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं, जिन्होंने इस प्रश्न का उत्तर दे दिया है। असेंबली लैंग्वेज जो है वो क्या है, ठीक है, तो असेंबली लैंग्वेज जो है वो आपके ए वाला जो ऑप्शन है इसमें सही है। यूज अल्फाबेटिक कोड, यानी अल्फाबेटिक कोड का प्रयोग करता है बाइनरी नंबर के स्थान पर, ठीक है, किसमें, मशीनी लैंग्वेज में। तो ये होता है आपका असेंबली लैंग्वेज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न के ऊपर। In computer subtraction is generally carried out by, ठीक है, कंप्यूटर के अंतर्गत जो सबट्रैक्शन होता है वो इसमें से किसके द्वारा कैरी की जाता है, nines complement, tens complement, first complement या टूज कॉम्प्लीमेंट। तो देखते हैं भाई सबट्रैक्शन का जो है कॉन्सेप्ट किन किन को यहाँ पर जो है एकदम क्लियर हो चुका है, ठीक है। इसके ऊपर क्लासेज मैंने सारी चैनल पर अवेलेबल करवा दी है भाई आपको, ठीक है। और एनयूएस का जब फॉर्म भरा था तब भी मैंने आपको बोला था कि क्लासेस टाइम पर आप देख लीजिएगा। अगला देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं हम, ठीक है। अगर आप सबट्रैक्शन जो है यूज करना चाहते हैं कंप्यूटर के अंदर, जो ये जो कार्य होता है वो आपके टूज कॉम्प्लीमेंट की मदद से किया जा सकता है, ठीक है। सबट्रैक्शन जो होता है वो टूज कॉम्प्लीमेंट की मदद से कंप्यूटर्स के अंदर प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम के अंदर और प्रश्न संख्या नेक्स्ट को डिस्कस करते हैं। What characteristic, यानी कौन सी विशेषता है जो है रैम की, what characteristic of RAM memory make makes it not suitable for permanent storage, ठीक है। रैम की कौन सी एक ऐसी विशेषता है जो रैम को एक परमानेंट स्टोरेज के तौर पर जो है आ, सही नहीं मानती है, too slow, unreliable, it is volatile या फिर टू बल्की। बहुत ही इजी प्रश्न है इस बार तो आपके लिए। तो देखिए आपको कई बार मैं वैसे समझा चुका हूं रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम के बारे में। रैम जो होती है वो एक प्रकार की वोलेटाइल मेमोरी होती है जिसमें डेटा जो लाइट पावर ऑन है तब तक जो है कंप्यूटर के अंदर रहता है, इस सॉरी रैम के अंदर रहता है। जैसे लाइट चली जाती है तो फिर इसके अंदर जो डेटा होता है वो क्या होता है, क्लियर हो जाता है, ठीक है। अगेन वो इस नया प्रोसेस वापस जो है इसके अंदर शुरू करता है, जबकि रोम के अंदर इसका ऑपोजिट जो है वर्किंग चलता है प्रोसेस नॉन वोलेटाइल के तौर पर।
अगला प्रश्न आपके लिए देखिए, computers use addressing mode technique for, computer, ये सवाल आया हुआ है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कंप्यूटर्स यूज एड्रेसिंग, कंप्यूटर जो है एड्रेसिंग मोड टेक्निक जो होती है वो किसके लिए यूज करता है? गिविंग प्रोग्रामिंग वर्सेटिलिटी, ठीक है, versatility to the user by providing facility as pointer to memory counters for loop control, ठीक है, जो भी काउंटर्स होते हैं लूप कंट्रोल के अंतर्गत उनके लिए, to reduce number of bits in the field of instruction, specifying rules for modifying और interpreting address field of the instruction, ठीक है, जो भी एड्रेस को इंटरप्रेट करने का कार्य होता है वो, या फिर आपके उपरोक्त सभी। तो देखिए कंप्यूटर में जो एड्रेसिंग मोड तकनीक का जो होता है प्रयोग वो इन सभी के लिए प्रयोग में लिया जाता है। Giving programming versatility to user by providing facility as pointer to memory counters for the loop control, ठीक है, जो भी आपकी मेमोरी काउंटर्स होती है लूप कंट्रोल के लिए, ठीक है, तो उसको एक पॉइंटर जो है प्रदान करती है। To reduce number of bits, ठीक है, और, uh, in the field of instruction, instruction के अंतर्गत जो नंबर ऑफ बिट्स होती है, ठीक है, उसको रिड्यूस करने का कार्य करता है। और आपका मॉडिफाई या इंटरप्रेट, uh, एड्रेस को इंटरप्रेट या मॉडिफाई करने के लिए भी इसका यूज किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, the circuit use to store one bit of data is no is, ठीक है, ऐसा सर्किट जिसका प्रयोग एक बिट डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है उसको क्या कहते हैं? रजिस्टर, एनकोडर, डिकोडर या फिर फ्लिप फ्लॉप। तो देखिए अब आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर रखने जा रहा हूं, ठीक है, ऐसा कौन सा सर्किट होता है जिसका प्रयोग करके हम एक बिट डेटा को स्टोर करते हैं, तो इसका उत्तर होगा आपके फ्लिप फ्लॉप, ठीक है, फ्लिप फ्लॉप का प्रयोग करके हम, ठीक है, अ, वन बिट जो डेटा होता है उसको यूज, अ, स्टोर कर सकते हैं फ्लिप फ्लॉप सर्किट के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, the average time required to reach a storage, very important प्रश्न है, याद रखिएगा। The average time required to reach a storage location in memory and obtain its content is called the, ठीक है, एक ऐसा, अ, वह टाइम, ठीक है, जिसके अंतर्गत जो, अ, पहुँच होती है स्टोरेज लोकेशन तक की मेमोरी के अंतर्गत, ठीक है, और उसके डेटा को, जो भी उस मेमोरी के अंदर जो डेटा होता है या जो भी कंटेंट होता है उस तक पहुँचने में जो समय लगता है उसे क्या कहा जाता है? Seek time, turn around time, access time या फिर आपका, अ, ट्रांसफर टाइम।
तो बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं आप सभी भाई, ठीक है, जो भी आंसर दे रहे हैं बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं, जो भी IT के कैंडिडेट्स जो भी तैयारी में लगे हुए हैं। तो देखिए मेमोरी में स्टोरेज लोकेशन तक पहुँचने और इसकी जो भी सामग्री होती है उसको प्राप्त करने में, जो भी कंटेंट होता है उसको एक्सेस करने में जो आवश्यक औसत समय लगता है, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे एक्सेस टाइम कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा भाई सभी के सभी, एक्सेस टाइम के नाम से जाना जाता है उसे। अगला प्रश्न है, which of the following is not a weighted code, ठीक है, इनमें से कौन जो है एक वेटेड कोड नहीं है, decimal number system, excess three code, binary number system या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए इसके अंदर आपका उत्तर होगा एक्सेस थ्री कोड जो होता है वो एक वेटेड कोड नहीं होता है, जबकि decimal number system, binary number system जो है वो वेटेड कोड होते हैं। अगला प्रश्न है आपके लिए, the idea of cache memory is used, ठीक है, कैश मेमोरी का जो आइडिया होता है वो कहां पर जो है आ, किस पर आधारित होता है, सॉरी, ठीक है, मेमोरी is based लिखा हुआ है यहाँ पर, तो कैश मेमोरी का जो आइडिया होता है किस पर बेस्ड है, on the property of locality of reference, ठीक है, लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस पर आधारित है, ठीक है, ऑन the heuristic 90-10 rules या फिर आपके रूल या फिर आपके on the fact that reference generally trend to cluster या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए भाई आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था अगेन आपके लिए, ठीक है। तो कैश मेमोरी का जो आइडिया होता है वो किस पर आधारित होता है, लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस, ये हमने चैप्टर्स के अंदर भी डिस्कस किया था इसके ऊपर, ठीक है। तो यहां पर इसका उत्तर होगा on the property of locality of reference जो है यहां पर इसका राइट आंसर होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर, which of the following is lowest in memory hierarchy. Memory hierarchy के अंतर्गत जो है इनमें से कौन जो है सबसे लोएस्ट होता है, cache memory, secondary memory, register या फिर रैम। तो इस प्रश्न का उत्तर सभी जल्दी से जल्दी भाई कमेंट बॉक्स में लिख दें, ठीक है। और ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको जो है क्लियर करवा रखा है भाई, ध्यान रखिएगा, जिन्होंने भी नहीं देखे तो वो क्लासें जरूर देख ले भाई, कंप्लीट आपको समझा रखा है। तो मैंने आपको जो ये वाली क्लास ली थी मेमोरी हायरार्की वाली, twos and threes level memory organization वाली, इसमें कंप्लीटली मैंने आपको जो है ये कॉन्सेप्ट समझा रखे हैं, ठीक है। तो देखो इसमें लोएस्ट जो होता है वो मेमोरी हायरार्की की मदद से अंतर्गत जो अगर गिना जाए तो वो कौन होगा, तो वो होगा आपके सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। लोएस्ट मतलब जो सबसे नीचे की ओर होगा तो वो आपके सेकेंडरी मेमोरी जो है वो इसके अंदर होगा। हाईएस्ट के अंदर जो है आपके रजिस्टर्स वगैरह जो होंगे वो आएंगे। अगला प्रश्न है, the addressing mode used in the instruction of form add add X and Y is, ये आया हुआ सवाल है भाई, ध्यान रखिएगा K V D S S B दोनों में।
ठीक है, जो एड्रेसिंग मोड होता है इंस्ट्रक्शन ऑफ फॉर्म ऑफ, ठीक है, ऐसा कौन सा एड्रेसिंग मोड होता है जिसको एड एक्स वाई के फॉर्म के रूप में यूज किया जाता है? एब्सोल्यूट, इनडायरेक्ट, इंडेक्स या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। आपको इस वीडियो के लास्ट में मैं ये बताने वाला हूं कि इस प्रकार के जो ये प्रश्न या इनके लिए जो लेक्चर है वो आप कैसे देख सकते हैं, उसकी कंप्लीट क्लासेस चैनल पर अवेलेबल हैं आपके लिए। तो देखिए यहाँ पर आपके जो है कौन सा ऐसा एड्रेसिंग मोड होता है जिसमें जो है इंस्ट्रक्शन को एड एक्स वाई के फॉर्मेट में या फॉर्म के रूप में जो यूज किया जाता है, तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा इंडेक्स एड्रेसिंग मोड में। ठीक है, इंडेक्स एड्रेसिंग मोड में यूज किया जाता है एड एक्स वाई को। अगला प्रश्न है, if memory access take 20 NS with the, ठीक है, 20 nano second with cache of one, uh, 110 nano second without it, then the ratio यानी cache use a 10, uh, second, uh, nano second memory is 0.93, 0.9, 0.88 या फिर 0.87। यदि मेमोरी एक्सेस जो केस के साथ अगर 20 एनएस और उसके बिना, आ, 110 एनएस लेता है तो अनुपातिक जो केस होगा वो कितना होगा भाई यहाँ पर। तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं, यहां पर आपका उत्तर होगा 0.9 एनएस, ठीक है, 0.9 नैनो सेकेंड्स। अगला प्रश्न है, in a memory mapped IO system, ठीक है, जो मेमोरी मैपिंग होता है आईओ सिस्टम के अंतर्गत, which of the following will not be there, वहां पर जो है आपका कौन जो है नहीं होता है, एलडीए, इन, एड या फिर आपके आउट। मेमोरी मैपिंग सिस्टम जो आईओ सिस्टम होता है उसके अंतर्गत कौन जो है वहां पर नहीं गिना जा सकता है। तो देखिए यहां पर आपका जो इसका उत्तर होगा वो होगा आपके एल डी ए, ठीक है, एल डी ए वाला जो ऑप्शन है वो आपका सही होता है यहाँ पर इस processing, sorry memory mapping IO system के अंतर्गत एल डी ए नहीं होता, बाकी इन, एड और आउट होता है। अगला प्रश्न है, इन अ वेक्टर इंटरप्ट, ठीक है, वेक्टर इंटरप्ट में इनमें से क्या होता है, चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं और जल्दी से इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए आप सभी। वेक्टर इंटरप्ट क्या होता है भाई जल्दी से बता दें आप सभी। तो ध्यान रखिएगा भाई जो वेक्टर इंटरप्ट होता है तो यहां पर आपका इस प्रश्न के अंदर बहुत सारे साथियों ने एकदम सही आंसर देने की कोशिश की है। बी वाला जो ऑप्शन है वो सही होगा इसमें। द इंटरप्टिंग सोर्स एक प्रकार का इंटरप्टिंग सोर्स होता है जो कि सप्लाई द ब्रांच इंफॉर्मेशन, जो ब्रांच इंफॉर्मेशन होती है to the process through an interrupt vector, ठीक है, इंटरप्ट वेक्टर का प्रयोग करते हुए जो भी आपकी सोर्स सप्लाईज होती है, ठीक है, जो भी ब्रांच की इंफॉर्मेशन होती है वो प्रोसेसर तक पहुंचाई जाती है। वेक्टर इंटरप्ट की मदद से ब्रांच इंफॉर्मेशन को प्रोसेसर तक पहुंचाया जाता है। तो ये यहाँ पर आपका सही होता है बी वाला ऑप्शन। अगला प्रश्न है von Neumann architecture. Von Neumann architecture जो होता है उसके अंतर्गत जो है इनमें से कौन सा प्रयोग किया जाता है? और ये वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर मैंने कंप्लीट आपको फर्स्ट चैप्टर के अंदर क्लियर करवा रखा है। वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर जो होता है वो किस पर आधारित होता है, जल्दी से बता दे भाई। तो देखिए भाई यहाँ पर आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। जो वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर होता है वो इनमें से किस पर आधारित होता है, तो इसका उत्तर होगा आपके ए एस आई एस डी. अब आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, S I S D, S I M D, M I M D और एम आई एस डी. तो इनका फुल फॉर्म बहुत ईजी है, ठीक है। अगर एस आई एस डी का पूछा जाता है तो आप बताएंगे सिंगल इंस्ट्रक्शन सिंगल डेटा। दूसरे में देखो एम का मतलब होता है मल्टीपल, तो यहां पर क्या क्रिएट होगी, सिंगल इंस्ट्रक्शन मल्टीपल डेटा। अगला देखो multiple instruction multiple data, multiple instruction single data, ठीक है। तो इनको इस प्रकार से याद रखिएगा, एम का मतलब हो जाएगा आपके मल्टीपल, एस का मतलब हो जाएगा सिंगल और डी का मतलब डेटा और आई का मतलब होता है इंस्ट्रक्शन। तो इसे आप इन फुल फॉर्म को क्रिएट कर सकते हो। अगला प्रश्न है the circuit use to store one bit of data is known as, ठीक है। इनमें से किस सर्किट का प्रयोग करके हम जो है एक बिट डेटा को स्टोर कर सकते हैं, एनकोडर, और गेट, फ्लिप फ्लॉप या फिर डीकोडर। इस पर हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है वैसे। तो देखिए यहां पर आपका इसका उत्तर होगा, ठीक है, जो वन बिट को स्टोर करने का कार्य करता है वो होता है फ्लिप फ्लॉप, हमने पहले भी डिस्कस किया था अभी आज ही की इस टेस्ट सीरीज में। अगला प्रश्न है कैसे मेमोरी एक्ट्स बिटवीन, जो कैसे मेमोरी होते हैं वो किन के बीच में जो है कार्य करती है, एक्ट्स करती है, सीपीयू और रैम, रैम और ROM, CPU and hard disk या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं, जो कैसे मेमोरी होती है वो किन के बीच में एक्ट करती है, तो इसका उत्तर उत्तर होगा आपके सीपीयू और रैम के बीच में, ठीक है। ये कुछ क्षण के लिए जो है आपके प्रोसेस किए जाने वाले डेटा को स्टोर करता है टेम्पररी बेस पे, ठीक है, और उसको फिर आगे जो है सीपीयू तक जो है उसको ट्रांसफर करता है उस पर ऑपरेशन करने के लिए। अगला प्रश्न है write through technique is used to write through technique is used in which memory for updating the data, ठीक है। राइट थ्रू जो टेक्निक होता है इसका प्रयोग किस मेमोरी में डेटा को अपडेट करने के लिए किया जाता है, राइट थ्रू टेक्निक का virtual memory, main memory, auxiliary memory या फिर कैश मेमोरी। प्रश्नों को अच्छे से समझते हुए भाई आगे बढ़ते रहे ताकि आपके एग्जाम में भी काम आते रहे ये।
तो देखिए इसका उत्तर राइट थ्रू जो टेक्निक होता है इसका प्रयोग किस मेमोरी में डेटा को अपडेट करने के लिए किया जाता है, तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा आपके कैश मेमोरी के अंतर्गत। किसमें? कैश मेमोरी के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, generally dynamic RAM is used as main memory in a computer system as it. ठीक है, जो भी डायनेमिक रैम होती है, random access memory is used as main memory, ठीक है, जो कि मेन मेमोरी के रूप में प्रयोग की जाती है कंप्यूटर सिस्टम में, तो वो कौन सी होती है? Consumer less power, has higher speed, has lower call density या फिर नीड रिफ्रेशिंग सर्कुलेटरी सर्क्यूटरी। आमतौर पर डायनेमिक रैम का जो उपयोग कंप्यूटर सिस्टम में किया जाता है मुख्य मेमोरी के रूप में, वह किस प्रकार की होती है? तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर जो डायनेमिक रैम के रूप में यूज की जाती है मुख्य रूप मुख्य मेमोरी के रूप में, वो एक प्रकार की हायर स्पीड की रैम मानी जाती है। अगला प्रश्न, in signed magnitude in signed magnitude binary division if the dividend is one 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 double zero और घात यहां पर आपके नीचे दे रखी है बाइनरी की two and divisor is one one sorry one double zero one one दो, ठीक है, टू यहां पर दे रखा binary, then the result is, result इनमें से कौन सा आएगा आपके? बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं भाई आप सभी, ठीक है, जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप अगर अच्छे वे से आगे बढ़ रहे हो तो आपका जीत जो है वो जरूर आपका जो है हो पाएगा। तो देखिए यहां पर आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। इस प्रश्न के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बी वन जीरो वन डबल जीरो और यहां पर आपका जो है ये आउटपुट आपको देखने को मिलने वाला है। अगला प्रश्न है virtual memory consist of, virtual memory जो होती है वो आ, किसको रखती है? Static RAM, dynamic RAM, magnetic RAM या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। वर्चुअल मेमोरी में इनमें से किसको शामिल किया जा सकता है भाई, किस टाइप की हो सकती है? तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। जो वर्चुअल मेमोरी होती है वो स्टेटिक रैम होती है, ए वाला ऑप्शन आपका सही होता है यहां पर। अगला प्रश्न है, in a program using sub routine call instruction it is necessary, ठीक है, जो सब रूटीन कॉल होती है प्रोग्राम के अंतर्गत, ठीक है, in program using sub routine call instruction it is necessary initialize program counter, program counter को इनिशियलाइज करने की जरूरत होती है, clear clear the accumulator, accumulator को क्लियर करने की जरूरत होती है, माइक्रो प्रोसेसर को रीसेट करने की जरूरत होती है, या फिर आपके इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को भी क्लियर करने की जरूरत होती है। सब रूटीन कॉल इंस्ट्रक्शन के लिए इनमें से आपको किसकी जरूरत होगी भाई, जल्दी से लिख दीजिए आंसर।
तो देखिए इसका क्लास भी मैंने आपके लिए ले रखा है। आईआर का इंस्ट्रक्शन रजिस्टर का क्लियर द इंस्ट्रक्शन रजिस्टर जो ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर सही होता है, ठीक है। प्रोग्राम की मदद से अगर आप सब रूटीन कॉल इंस्ट्रक्शन को यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को क्लियर करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है, a stack organize computer uses instruction of, a stack organize computer uses instruction of indirect indirect addressing, ठीक है, indirect indirect addressing, two addressing, zero addressing या फिर इंडेक्स एड्रेसिंग। फटाफट सभी जो है अपना आंसर देते रहे भाई। तो देखिए यहाँ पर आपका इस प्रश्न के अंदर जो उत्तर होगा वो होगा आपका जीरो एड्रेसिंग, सी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर सही होता है आपका। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, if the main memory is of 8 K bytes and the cache memory is a 2 K words, ठीक है, एक आपकी जो मेन मेमोरी है वो आपके 8000 बाइट्स की और कैश मेमोरी जो है वो आपके 2 के वर्ड्स की है। It use it uses associated mapping, ठीक है, ये जो है एसोसिएटिव मैपिंग का प्रयोग करती है। Then each word of cache memory shall be, प्रत्येक जो वर्ड होगा कैश मेमोरी में वो कितना होगा, 11 बिट्स का, 21 बिट्स, 16 बिट या फिर 20 बिट्स का। तो देखिए भाई आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं, जिन्होंने इस प्रश्न का उत्तर दे दिया इस प्रश्न के अंदर आपका राइट आंसर होगा 16 बिट का होगा प्रत्येक वर्ड। अगर आठ बिट आठ के बाइट का होगा मेन मेमोरी के अंदर, ठीक है, और कैश मेमोरी के अंदर टू के वर्ड्स हैं तो फिर वो जो है एसोसिएट मैपिंग अगर आप यूज कर रहे हो तो उसमें जो कैश मेमोरी जो होगी उसमें प्रत्येक शब्द, प्रत्येक सॉरी वर्ड जो होगा वो सोलह बिट का होगा। अगला प्रश्न है, when CPU is executing a program that is a part of operating system it is used to be in, ठीक है, जब सीपीयू के अंदर कोई प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया जाता है जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट हो, ठीक है, तो वो इनमें से क्या आ, होगा, interrupt mode, system mode, half mode या फिर सिंप्लेक्स मोड। तो देखिए भाई इस प्रश्न के अंदर आपका उत्तर लेके आ रहा हूं, जिन्होंने इस प्रश्न का उत्तर दे दिया है वो एक बार अपना आंसर जांच कर लें, ठीक है। जब ऑपरेटिंग सिस्टम के किसी एक पार्ट के आ, प्रोग्राम के पार्ट के रूप में अगर आप किसी को भी एग्जीक्यूट कर रहे हो देन वो जो है आपका एक सिस्टम मोड कहलाएगा, ठीक है, वो सिस्टम मोड के अंतर्गत रहेगा। अगला प्रश्न है, ए एन बिट माइक्रो प्रोसेसर, एक, एक एन बिट जो माइक्रो प्रोसेसर होता है उसमें क्या होता है, N bit program counter, N bit address register, N bit ALU या फिर एन बिट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर।
तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं। एन बिट जो माइक्रो प्रोसेसर होता है उसके अंदर आपके एन बिट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर होता है, ठीक है। अगला प्रश्न, cache memory works on the principle of, cache memory जो होती है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है? लोकेलिटी ऑफ डेटा, मैंने आपको बताया था, ये हंड्रेड परसेंट आया हुआ सवाल है, ध्यान रखिएगा भाई, ठीक है। कैसे मेमोरी किस सिद्धांत पर कार्य करती है? Locality of data, locality of memory, locality of reference या फिर reference, locality of reference and memory दोनों। इस सीरीज में भी मैंने इस प्रश्न को पहले भी आपको जो है समझाया था। तो देखिए इसका उत्तर, cache memory works on the principle of locality of reference, पहले भी हमने डिस्कस कर लिया इस प्रश्न को वैसे, ठीक है। लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस के सिद्धांत पर कार्य करती है कैशे मेमोरी। अगला प्रश्न है, the main memory in a personal computer is made of, जो पर्सनल कंप्यूटर के अंतर्गत जो मेन मेमोरी होती है वो किससे मिलकर बनी होती है? कैश मेमोरी से, स्टेटिक रैम, डायनेमिक रैम या फिर ए और बी दोनों। तो देखिए इस प्रश्न के अंदर आपका उत्तर लेके आ रहा हूं, जो मेन मेमोरी होती है वो किन से मिलकर बनी होती है, तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा बोथ ए एंड बी दोनों, यानी कैश मेमोरी, स्टेटिक रैम दोनों से मिलकर मेन मेमोरी बनती है। मेन मेमोरी मतलब जिसमें सबसे पहले जो है आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होते ही जो है इंस्ट्रक्शन जाते हैं। अगला प्रश्न, in computer subtraction is carried out by, ठीक है, कंप्यूटर के अंदर जो सब्ट्रैक्शन होता है वो किसकी मदद से जो है कैरी किए जाते हैं? वंस टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, साइंड मैग्नीट्यूड मेथड या फिर बीसीडी सब्ट्रैक्शन, बाइनरी कोडेड डेसिमल। तो देखिए भाई आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं, ठीक है। कंप्यूटर के अंतर्गत जो सब्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, वो किसकी मदद से किया जाता है, तो मैंने आपको पहले भी इस प्रश्न को वैसे डिस्कस कर लिया था आपके लिए। इसके अंदर आपका उत्तर होगा टूज कॉम्प्लीमेंट की मदद से। अगला प्रश्न है, PSW is saved in stack when there is a, ठीक है, स्टेक वाला आपको कॉन्सेप्ट मैंने क्लियर करवा रखा है, क्यू और स्टेक दोनों वाला डेटा स्ट्रक्चर में। तो PSW is saved in stack when there is a, ठीक है, कब वो जो है स्टेक के अंदर उसको सेव करेगा? Interrupt recognised, execution of RST instruction, execution of call instruction या फिर ऑल ऑफ these. तो देखिए भाई आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर रखने से पहले मैं पीएसडी का जो पीएसडब्ल्यू का जो फुल फॉर्म है वो बता देता हूं। पीएसडब्ल्यू जो होता है उसका मतलब होता है प्रोग्राम स्टेटस वर्ड, ठीक है, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड जो है वो इसका फुल फॉर्म होता है पीएसडब्ल्यू का, ठीक है। अब इसके अंदर ये कहा गया कि पीएस, पीएसडब्ल्यू जो होता है वो सेव करता है स्टेक में कब, तो इसमें जो कंडीशन है आपको चार दी गई थी जिसको आपने भली बात समझ के आंसर भी दिया है, तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा जब इंटरप्ट रिकॉग्नाइज होगा तब ये उसको सेव करेगा इंटरप्ट को। अगला प्रश्न ध्यान रखिएगा भाई, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड्स जो होता है इसके अंदर आपका जो है इसका फुल फॉर्म रहेगा, तो लिख लीजिएगा आप सभी अपने पास, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड पीएसडब्ल्यू। अगला प्रश्न है आपके, register keeps track of the instruction stored in a program stored in a memory. Register keep track, ठीक है, जो भी रजिस्टर होता है वो रखता है ट्रैक को अपने पास, ठीक है, instruction stored in program, program के अंदर जो इंस्ट्रक्शन स्टोर है, ठीक है, जो भी प्रोग्राम मेमोरी के अंदर स्टोर होता है उसके लिए, उसके लिए कौन सा होगा भाई, address register, index register, PC यानी प्रोग्राम काउंटर, या फिर आपके एसी यानी एक्यूमुलेटर। कौन सा जो रजिस्टर होता है वो ये कार्य करता है भाई, जल्दी से बता दीजिए। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, और ये मैंने आपको इसका पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ा रखा है रजिस्टर्स का। तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा भाई पीसी, प्रोग्राम काउंटर वाला, ठीक है। मैंने आपको बताया था इस पीसी के अंदर क्या होता है भाई, जैसे मान लीजिए कि ये मेमोरी है आपकी, ठीक है, और इसमें ये अलग अलग एड्रेस है भाई, ये ठीक है वन है, ये टू है, थ्री है, एग्जाम्पल लेते हैं बस। अभी जो आपका प्रोग्राम काउंटर है वो यहाँ पर जो है आपका इस वाली पोजीशन पे, यानी अभी इस वाली टू नंबर वाली लोकेशन पे कोई प्रोग्राम चल रहा है, और मान लीजिए इसके बाद जो है थ्री नंबर वाले को एग्जीक्यूट करना है, तो इस पीसी का जो वैल्यू होगा वो इस थ्री नंबर वाले का एड्रेस होगा, मतलब पीसी में ये आएगा कि इसके बाद किसको एग्जीक्यूट करना है, तो इसमें वो वैल्यू रखती है। अगला प्रश्न देखिए, memory unit accessed by content is called, ठीक है, मेमोरी यूनिट जो होती है जिस कंटेंट से एक्सेस की जाती है उसे क्या कहा जाता है, read only memory, program memory, programmable memory, virtual memory या फिर एसोसिएटिव मेमोरी। अच्छा प्रश्न है अगेन आपके लिए। तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने रख रहा हूं, जिन्होंने भी इस प्रश्न का उत्तर दे दिया है, main memory accessed by content is called, ठीक है, तो वो क्या कहलाती है, तो इसका उत्तर होगी अगर कोई मेमोरी कंटेंट के द्वारा एक्सेस की जाती है तो इसका उसे क्या कहा जाता है, तो इसका उत्तर होगा आपके एसोसिएटिव मेमोरी। कौन सी, एसोसिएटिव मेमोरी। अगला प्रश्न है आपके एजिंग रजिस्टर आर है, ठीक है, एजिंग रजिस्टर क्या होता है, एगिंग रजिस्टर क्या होता है, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए सभी। बहुत ही अच्छी कोशिश चल रही है, बहुत ही शानदार प्रयास आप सभी का। तो देखिए भाई आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। जो एजिंग रजिस्टर होता है वो इनमें से किसको संदर्भित करता है, तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा ए, ठीक है, counters which indicate how long ago their associate page have been referenced, ठीक है। तो एजिंग रजिस्टर जो होते हैं वो ऐसे काउंटर होते हैं जो ये इंडिकेट करते हैं कि कितने समय पहले जो है उससे संबंधित या उससे उससे एसोसिएटेड जो पेज है उनको जो है रेफरेंस किया गया था। तो ये उसको बताएगा, वो होगा आपका एजिंग रजिस्टर, मतलब कितने समय पहले जो है उन पेजेस को देखा गया था, पढ़ा गया था, तो वो ये बताएगा एजिंग रजिस्टर, एक प्रकार का काउंटर्स होता है। अगला प्रश्न है आपके लिए, the instruction O R G O is, ठीक है, ओ आर जी ओ जो है वो क्या है? Machine instruction, pseudo instruction, high level instruction या फिर मेमोरी इंस्ट्रक्शन। बहुत ही सुंदर प्रयास आप सभी के द्वारा। चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके बारे में जो ओ आर जी ओ जो इंस्ट्रक्शन आपके लिए दे रखा था। तो देखिए भाई ये जो आपका ओ आर जी ओ जो इंस्ट्रक्शन है वो एक प्रकार का सूडो इंस्ट्रक्शन होता है। क्या होता है भाई? सूडो इंस्ट्रक्शन होता है ओ आर जी ओ इंस्ट्रक्शन। अगला प्रश्न है, translate from symbolic program into binary is done by, ठीक है, सिंबॉलिक प्रोग्राम को बाइनरी में जो है किसके द्वारा जो है पूर्ण किया जाता है, पूरा किया जाता है? Two passes, two passes, directly three passes या फिर फोर पासेस। अगर आपको साउंड का कोई प्रॉब्लम अगर हो रहा है तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं भाई, ठीक है। आपके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं कलेक्ट करके लिखा है उसको आप देखते रहें लास्ट तक, ताकि ये एग्जाम के लिए आपके काम आ सके। तो देखो भाई सिंबॉलिक प्रोग्राम को बाइनरी में जो ट्रांसलेट किया जाता है वो आपके जो है टू पासेस की मदद से किया जाता है। किसकी मदद से? टू पासेस की मदद से डन किया जाता है। अगला प्रश्न है, a floating point number that has a zero in zero in the MSB of mantissa is said to have overflow, underflow, important number या फिर अनडिफाइंड। तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर देने से पहले मैं आपको इस एमएसबी का कॉन्सेप्ट समझा देता हूं। एमएसबी का मतलब होता है मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, ठीक है। अब यहां पर इस सवाल में क्या दे रखा था इसको आप अच्छे से समझिए। जो एमएसबी वाला जो कॉन्सेप्ट आपको दे रखा है, ठीक है, मेंटिसा में एमएसबी में अगर जीरो वाला फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है तो उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, तो इसे जो है हम अंडरफ्लो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अंडरफ्लो कहा जाता है, जो पहली बीट रहेगी वो अंडरफ्लो, जो कम से कम है। अगला प्रश्न है आपके, the BSA instruction is, BSA instruction जो होता है वो क्या होता है? Branch and store accumulator, branch and save return address, branch and shift register या फिर ब्रांच एंड शो एक्यूमुलेटर।
तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं। The B S A instruction is, B S A instruction जो वो क्या होता है, तो ये उत्तर होगा आपका B, branch and save address, branch and save return address, ठीक है, branch and save return address होता है वो होता है आपके बी एस ए। अगला प्रश्न है आपके एम I am D जो होता है उसका मतलब क्या होता है। उससे पहले भी मैंने आपको एम एस आई और डी का चारों का उत्तर बताया था, तो अब यहां पर उसको क्रिएट करके आंसर बताइए भाई। तो देखिए आपको M I M D, M I S D, S I S D और एस I am D का फुल फॉर्म मैंने ट्रिक से याद करवाया था। एम का मतलब होता है मल्टीपल, एस का सिंगल, आई का इंस्ट्रक्शन और डी का डेटा। तो एम I am D मतलब multiple instruction multiple data, multiple instruction multiple data, A वाला ऑप्शन है यहां पर आपका सही होता है। अगला प्रश्न देखिए, a K bit field can specify one any one of, ठीक है, जो के बिट फील्ड होता है वो किसके द्वारा स्पेसिफाई किया जा सकता है इनमें से, थ्री के रजिस्टर, टू के रजिस्टर, के टू रजिस्टर या फिर के थ्री रजिस्टर। तो देखिए भाई ये जो के बिट फील्ड होता है वो इनमें से किसके द्वारा जो है स्पेसिफाई किया जाता है, इनमें से किस एक के द्वारा स्पेसिफाई किया जाता है, तो इसका उत्तर होगा आपके बी टू के रजिस्टर के द्वारा। किसके द्वारा, टू के रजिस्टर्स के द्वारा। अगला प्रश्न है, the time interval between adjacent bit is called, ठीक है, इंटरवल जो एडजेसेंट बिट के बीच का जो इंटरवल टाइम होता है उसको क्या कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है अगेन आपके लिए, ठीक है, प्रश्न को अच्छे से समझ के फिर अपना उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में लिखें आप सभी। और प्लीज आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है भाई कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी के सभी। IT वाले कैंडिडेट तो कम से कम इस वीडियो को लाइक कर ही दो और जितना ज्यादा हो सके आगे शेयर कर दीजिए आप सभी। आपसे डेली रिक्वेस्ट की जाती है, उसके बावजूद भी आप इंपॉर्टेंट डेटा देने के बावजूद भी आप इसको सपोर्ट नहीं कर पाते हो। और जहां पर आपको भ्रामक और झूठी अफवाहें फैलाई जाती है, आपके लिए सपोर्ट नहीं किया जाता है, उसको आप फुल दबा के शेयर करते हो, सपोर्ट करते हो। तो ऐसा भाई आप मेरे साथ क्यों कर रहे हो? आपकी हर एक रिक्वेस्ट जो होती है उसके ऊपर मैं पूरा आपके लिए जो है खरा उतरता हूं, फिर भी आप सपोर्ट नहीं कर पाते हैं। तो देखो भाई जो एडजेसेंट बिट के बीच का जो इंटरवल टाइम होता है उसको क्या कहा जाता है, बिट टाइम कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बिट टाइम कहा जाता है। अगला प्रश्न है, a group of bit that tell the computer to perform a specific operation is known as, ठीक है, एक ऐसा ग्रुप का, एक ऐसे बिट्स का समूह जो कंप्यूटर को यह बताता है कि कौन सा ऑपरेशन जो है परफॉर्म करना है, वो क्या कहलाता है, instruction mode, micro operation, accumulator या फिर रजिस्टर।
तो देखिए उसे हम जो है इंस्ट्रक्शन कोड कहते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शन कोड वे होते हैं जो कंप्यूटर को ये बताते हैं कि अभी स्पेसिफिक कौन सा स्पेसिफिक ऑपरेशन जो है आपको परफॉर्म करना है। अगला प्रश्न है the load instruction is mostly used to designate, ठीक है, डेसिग्नेट और transfer from memory to processor register noise, ठीक है। जो लोड इंस्ट्रक्शन होता है इसका प्रयोग, अ, किसे जो है मेमोरी से प्रोसेसर में जो है प्रोसेसर रजिस्टर में, अ, किया जाता है transfer. Accumulator, instruction register, program counter या memory address register. Load instruction का उपयोग ज्यादातर मेमोरी से प्रोसेसर रजिस्टर में ट्रांसफर को निर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसे हम किस रूप में जानेंगे जल्दी से बता दीजिए। चलिए भाई, तो इस प्रश्न का उत्तर देखिए, इस प्रश्न के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, एक्यूमुलेटर कहेंगे उसे हम। क्या कहेंगे भाई? एक्यूमुलेटर कहेंगे, ठीक है, जिसके अंतर्गत जो है, अ, मेमोरी से प्रोसेसर रजिस्टर में ट्रांसफर किया जाता है लोड इंस्ट्रक्शन का उपयोग करके। अगला प्रश्न है आपके लिए, ही communication between the component in a computer, ठीक है, micro computer takes place via the address and IO bus, data bus, address bus या फिर आपका कंट्रोल बस, ठीक है। माइक्रो कंप्यूटर में जो भी कंपोनेंट्स होते हैं उनके बीच में जो भी एड्रेस होता है, कम्युनिकेशन एड्रेस होता है, वो किसके माध्यम से होता है? देखते हैं इस बार इसका आंसर कौन सही दे पाते हैं। और जितने कैंडिडेट हैं भाई सभी से वीडियो को लाइक करने के लिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, हंड्रेड लाइक का टारगेट है इस वीडियो के साथ। और आप किस टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो देखिए भाई इसके अंदर आपका जो उत्तर होगा वो होगा आपका डेटा बस, ठीक है। डेटा बस की मदद से जो है कंपोनेंट जो होते हैं, ठीक है, वो कम्युनिकेट करते हैं माइक्रो प्रोसेसर के बीच में। अगला प्रश्न, an instruction pipeline can be implemented by means of, ठीक है, जो इंस्ट्रक्शन पाइपलाइनिंग होती है वो किसकी मदद से जो है इंप्लीमेंट की जाती है? LIFO buffer, FIFO buffer, stack या फिर आपके नन ऑफ the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए भाई जो इंस्ट्रक्शन पाइपलाइनिंग होती है वो इनमें से किसका प्रयोग करके जो है इंप्लीमेंट की जा सकती है? तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा FIFO buffer, first in first out, last in first out और स्टैक के अंतर्गत जो है ये यूज में किए जाते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। First in first out, sorry, stack में आता है आपका लास्ट इन फर्स्ट आउट, ये, ये स्टैक का है, ये क्यू का है। अगला प्रश्न, data input command is just the opposite of, जो डेटा इनपुट कमांड होता है वो इनमें से किसका एक विपरीत कार्य करता है? Test command, control command, data output या फिर डेटा चैनल।
तो देखते हैं इस प्रश्न का उत्तर data input command is just the opposite of, इनमें से किसके जो है ये विपरीत रहता है डेटा इनपुट कमांड। ठीक है, तो data input command, data input जो कमांड होता है वो आपके डेटा आउटपुट के विपरीत कार्य करता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न था ये। अगला प्रश्न, ए माइक्रो प्रोसेसर सीक्वेंसर, एक माइक्रो प्रोसेसर सीक्वेंसर जो होता है वो क्या करता है? चारों ऑप्शंस को आप आराम से देख लें, उसके बाद मैं आपके लिए जो है टाइमिंग स्टार्ट करने जा रहा हूं। Micro processor, micro program sequencer क्या होता है भाई? चलिए भाई, चारों ऑप्शंस को आपने अच्छे से देख लिया, अब आपके लिए टाइम शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर लिख दीजिए। तो देखिए यहां पर सवाल आपके लिए था माइक्रो प्रोग्राम सीक्वेंसर जो होता है वो क्या होता है, तो इसके अंदर आपका उत्तर होगा A, generate the address of next micro instruction to be executed. जिस नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना है उसको जनरेट करने का कार्य करता है माइक्रो प्रोग्राम सीक्वेंसर, ध्यान रखिएगा। ठीक है, micro processor sequencer very very important प्रश्न। अगला प्रश्न, a binary digit is called, binary digit को क्या कहा जाता है? बिट, बाइट, नंबर या फिर कैरेक्टर। चलिए तो यहां पर आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेकर आ रहा हूं। जो बाइनरी डिजिट होती है उसे हम क्या कहते हैं भाई? बिट कहते हैं। क्या कहते हैं? बिट कहते हैं, ध्यान रखिएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आपके लिए आज, ठीक है। जिन्होंने भी आज की ये क्लास ज्वाइन की है तो उनको आज बहुत सारा जो इंपॉर्टेंट डेटा है उनके हत्थे लगा है वैसे, ठीक है। आपकी, आप भी अगर आगामी भर्तियों की तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे इस चैनल को सपोर्ट जरूर करते रहिएगा आप सभी। इस वीडियो के साथ हंड्रेड लाइक का टारगेट आप सभी के साथ मैं रखे हुआ हूं, तो देखते हैं आप में से कौन-कौन हमें इस चैनल के लिए सपोर्ट करते हैं और इसको आगे शेयर करने में कौन-कौन मदद करते हैं। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत।